तो आ गए आप। दोस्तों आज मैं आपके सामने बहुत ही फंटेस्टिक एवं मज़ेदार मैजिक करने वाला हूँ। बहुत ही डेंजरस मैजिक होने वाला है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो एक प्यारा सा खरगोश है मेरे पास। यहाँ पे ये देख सकते हो, इस टेबल पे हमारे पास एक प्यारा सा खरगोश है और हम क्या करने वाले हैं, मैजिक करने वाले हैं। आप लोगों के सामने मैजिक करके इस खरगोश को गायब करने वाले हैं। जी हाँ, बिल्कुल गायब। आज तक आपने देखा होगा लोग गुब्बारे से कबूतर निकाल देते हैं, आग से खरगोश निकाल देते हैं, किताब से खरगोश निकाल लेते हैं, बट कभी आपने देखा कि खरगोश को गायब कर दिया हो? नहीं। तो आज मैं आपको दिखाने वाला हूं, आज इस खरगोश के साथ मैजिक होने वाला है और ये होने वाला है वेनिस। जी हाँ, बिल्कुल वेनिस। उससे पहले टेबल को आपको चारों तरफ से दिखा देता हूं, कहीं आपको ये ना लगे कि टेबल में कोई चीटिंग है या कुछ इस प्रकार से टेबल में कुछ इधर उधर ऐसा कुछ है। तो टेबल आपको चारों साइड से दिखा देता हूं दोस्तों। यहाँ पे टेबल आप देख सकते हो, एकदम नॉर्मल टेबल है और टेबल पे ऐसा कुछ सेटिंग नहीं है। अब हम क्या करते हैं, इस कैप को निकालते हैं। यहाँ पे देखो जादू की टोपी है, उससे इस खरगोश को कवर कर लेंगे। अब इसको थोड़ा इधर कर देते हैं, आपको ऐसा ना लगे कि हमने खरगोश को नीचे गिरा दिया है या ऐसा कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे हम अब मैजिक करने वाले हैं। ओम आबरा कटाबरा गिली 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 छू, ओम आबरा कटाबरा गिली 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 छू छू। और दोस्तों इस टोपी को हम यहाँ पे रखने वाले हैं आप लोगों के सामने। जी हाँ, टोपी के नीचे अभी खरगोश है। हम जैसे ही मैजिक करेंगे, जादू लगाएंगे, खरगोश हो जाएगा गायब। जी हाँ, बिल्कुल गायब। अभी आपको टोपी दिखा देता हूँ, टोपी यहाँ पे है। दोस्तों खरगोश हो चुका है बिल्कुल वेनिस, गायब। ये देखो टोपी एकदम नॉर्मल और हमारा टेबल, टेबल बिल्कुल क्लीन। आपको दिखा देता हूँ, टेबल बिल्कुल क्लीन, ये देखो। तो दोस्तों खरगोश वेनिस, ये देखो। तो दोस्तों आपको ये मैजिक कैसे लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि हमने इस टेबल पे इस प्यारे से खरगोश को गायब कर दिया था। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, गायब। तो I hope कि आप भी इसे सीखना चाहते होंगे एवं जानना चाहते होंगे। उससे पहले अगर आप जादू का कोई भी सामान मंगवाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमसे जादू की ए टू जेड आइटम आप मंगवा सकते हैं। तो यहाँ पे ये कैसे हुआ वो आपको बताता हूँ। सबसे पहले हमारे पास था एक प्यारा सा खरगोश जो कि यहाँ पे है, ठीक है। उसके बाद हमारे पास था एक टेबल जो कि बिल्कुल नॉर्मल है। अब पूरा का पूरा गेम जो है दोस्तों वो है इस टेबल में।
ये भले ही आपको नॉर्मल दिख रहा है बट ये नॉर्मल नहीं है। यहाँ पे मैं इस टेबल को आपको दिखा देता हूँ, आपको टेबल को ध्यान से देखना है। खरगोश को यहाँ पे लेते हैं, इस टेबल में यहाँ पे एक होल बना हुआ है, ये देखो ये वाला, और इसके अंदर यहाँ पे खरगोश आ जाता है। अगर मैं आपको अच्छे से दिखाऊं तो इस टेबल को ऊपर उठा के इसमें मेरे जो माइक का वो है, यहाँ पे देखो खरगोश है दोस्तों। अभी यहाँ पे ये टेबल स्पेशल टेबल है दोस्तों, इसे भी आप खरीद सकते हो। ये देखो यहाँ पे एक झोला बना हुआ है जिसमें आप कुछ भी गायब कर सकते हो, खरगोश ही नहीं, आप इसमें कुछ भी गायब कर सकते हो। ये देखो ये झोला है जो कि इससे कवर हो जाता है ऐसे, और ये हमें कहीं से भी नहीं दिखता है, चारों तरफ से हमें कहीं से भी नहीं दिखता है। और जहाँ से गायब करना है वो है दोस्तों यहाँ से, ये वाला, इसमें एक होल है जो कि सामने से दिखाई नहीं देता है। अगर ऐसा रहेगा तो आपको यहाँ पे पता भी नहीं चलेगा कि कोई यहाँ पे छेद है। ये देखो ये है, और ये है इसका झोला जिसमें कोई भी चीज़ गायब हो जाती है। तो यहाँ पे इसको ऐसे रखते हैं और जैसे ही हम अपनी टोपी उतारते हैं तो हम क्या करते हैं, खरगोश को टोपी से कवर करते हैं और यहाँ पे ऐसे लाते हैं ऐसे, और इसके अंदर डाल देते हैं। इसके अंदर ये देखो खरगोश जैसे इसके अंदर डालेंगे तो वो इसके अंदर ही रह जाएगा। आपको दिखाएंगे खरगोश गायब। तो ये था इसका राज। इस बेचारे को बाहर निकाल देते हैं। ये था इस जादू का राज। तो अगर आप ऐसा टेबल भी खरीदना चाहते हैं तो नीचे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर कांटेक्ट करके मंगवा सकते हैं। ये स्टेज प्रोग्राम के लिए बहुत बेस्ट आइटम है। और आपको मैंने बता दिया इस टेबल का पूरा का पूरा राज। I hope कि आपको समझ में आया होगा, आप भी इसे जानने में इंटरेस्टेड रहे होंगे। तो हमारे लिए एक लाइक कर देना, वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कर देना। और हाँ, जादू का सामान मंगवाना है, जादूगर बनना है तो देर किस बात की, दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करें, जादू का कोई भी सामान मंगवाएं और आप भी जादूगर बने, अपने गांव मोहल्ले में नाम एवं दाम कमाएं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही। राम राम।